जय माता दी। आज बात करेंगे rahu, ketu और shani, इनसे कैसे मुक्ति पाई जा सकती है। जी हाँ, अगर आपकी कुंडली में शनि का दोष है या शनि की saadsatti चल रही है या dhaiyya चल रही है या राहु और केतु जो हैं उनकी कोई प्रॉब्लम चल रही है, उनकी उनकी dasha चल रही है, या काल सर्प योग है, saadsatti है, पितृदोष है, उन सब में ये जो एक का जो उपाय है ये बहुत कारगर सिद्ध होता है। आप शनिवार को जो चलता हुआ बह जल होता है, बहता जल जिसको कहते हैं, नदी हो गई या कुछ भी हो गया, उसमें आप काले तिल लीजिए अपने हाथ में और चलते हुए पानी में प्रवाहित कीजिए। इससे आपकी जो शनि के दोष हैं उसमें शांति होगी। और आप चाहें तो अगर आप यहाँ कोई चलता पानी नहीं है तो आप शनि के शनिवार के दिन काले तिल का दान भी कर सकते हैं। किसी गरीब को काले तिल अपने हाथ से दान कर दीजिए। इससे आपका rahu, ketu और shani के जितने भी बुरे प्रभाव हैं वो सब जो हैं शांत हो जाते हैं। काल सर्प योग में, dhaiyya में, saadsatti में, पितृदोष में, सब में जो है इसका आपको बेनिफिट मिलता है। जय माता दी।